लंबे श्वास लेने और छोड़ने मात्र से। अब मान लीजिए जैसे कह रहे थे दस से ग्यारह हजार लीटर व्यक्ति श्वास प्राणवायु प्रतिदिन लेता है, करीब पच्चीस हजार श्वास लेता है। हमारे जैसे भी पाँच से दस हजार श्वास तो लेते ही है, जिनके श्वास लंबे हो जाते हैं योग करके। एक तो ये ताड़ासन, ये तिर्यक ताड़ासन, और चाहे सूर्य नमस्कार में तो फेफड़े भी अच्छे हो जाते, पेट पीठ भी अच्छी हो जाती है। ये तो हमारे डेली का योगाभ्यास है। और जिनके फेफड़े ज़्यादा ही कमज़ोर हैं उनको फिर हम धूम नस्य भी कराते हैं, लेप लपेट भी कराते हैं, हल्दी, अदरक, लहसुन, प्याज दिव्य धारा डाल करके उसकी लपेट कराते हैं, Patanjali बाम की लपेट कराते हैं। और सबसे अच्छा तो ये है, देखो ये ऐसे, इसमें पावर योगा में पूरे शरीर का भी योग हो जाता है और फेफड़े तो फौलादी हो ही जाते हैं। ऐसे ये यो ऐसे कोई कर ले दस बार ऐसे। और यदि हनुमान आसन भी, हनुमान दंड ऐसे, ये और ये, ये फेफड़े के लिए बड़ा अच्छा है। इतना भी किसी से ना हो पाए, ऐसे ना हो पाए तो कम से कम ये साधारण दंड और ये भुजंगासन तो बहुत ही जरूरी है। दोनों हाथ छाती के दोनों साइड में रख के ये तो ऐसे और ऐसे ये, चलो सब उल्टे लेटो, हम्म, भुजंगासन करो। सौ बार जो भुजंगासन करेंगे उनको जिंदगी में कभी फेफड़े की बीमारी नहीं होगी। अब छोटे-छोटे दस उपाय बता देता हूँ। घर में हल्दी होती है, अदरक होती है, तुलसी होती है, और जहाँ पान पत्ते मिलते हैं, लोग पान तो आजकल सब जगह खाने लगे, पान पत्ते भी मिल जाते हैं, वासा बनपसा मिल जाता है। हल्दी, अदरक, तुलसी, वासा बनपसा, नहीं तो बहुत अच्छा होता है अमलतास। और ये जो पीले वाला जो है ना, ये देखो, नेचुरोपैथी में कफ रोगियों को कफ को पूरा काट देता है, एक्सेस फैट को, एक्सेस कफ को पूरा काट देता है। अनानास, पाइनएप्पल, इसका जूस भी पी सकते हैं और इसको खिला भी देते हैं, थोड़ा सा सेंधा नमक डाल करके। और खजूर खिलाते हैं, बाकी सब खाना बंद, खजूर और बीस पच्चीस ग्राम चना, खजूर चना हमने आज जहाँ जहाँ पर रखा हुआ है, खजूर चना, थोड़ा सा अनार, थोड़ा सा पपीता, बस यही डाइट हो गई। जो बहुत ही कमज़ोर से प्राणी हो तो दूध पिलाना हो तो दूध में हल्दी, अदरक, शिलाजीत डाल करके च्यवनप्राश के साथ देते हैं, नहीं तो अकेला दूध भी कफ करता है। और ये भुजंगासन दस दस करके सौ बार तक कराते हैं।